आलू मटर की सुपर टेस्टी सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने एक किलो आलू को बॉईल करके छिलका उतार लिया है। साथ ही साथ हमने 250 ग्राम मटर लिए हैं। एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे, इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता, छोटा टुकड़ा जावित्री का, एक बड़ी इलायची, दो से तीन लौंग डाल देंगे। खड़े मसाले आप अपनी पसंद के भी डाल सकते हैं। एक चम्मच जीरा डाल देंगे, साथ ही साथ चौथाई छोटी चम्मच हींग और दो सूखी लाल मिर्च हमने डाली हैं। जब ये मसाले हल्के से भुन जाएँगे, हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने एकदम फाइन चॉप करके डाला है और अब हम प्याज को अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक भूनेंगे। तो पहले हम इसे लगभग एक मिनट तक भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन। तो यहाँ पर हमने लहसुन और अदरक को ग्रेट करके डाला है बारीक वाले ग्रेटर से। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। तो इसे भी हम इसी के साथ अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इनका कलर अच्छा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। तो ये हल्का भुन गया है। एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे बेसन। बेसन हमारी सब्जी को बहुत अच्छी बाइंडिंग देगा और साथ ही साथ इसके टेस्ट को भी इन्हेंस करेगा। आप देख पा रहे होंगे प्याज बढ़िया से भुन गई है, बेसन भी भुन गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के टमाटर को हमने मिक्सी में पीस लिया था, वो डाल दिया है। यहाँ पर कुछ मसाले हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सौंठ पाउडर, जीरा पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और पहले हम टमाटरों को हल्का सा भून लेंगे, इसके बाद हम इसमें ये मसाले ऐड कर देंगे। तो देखिए मसाले डालने के बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे। आप देख सकते हैं टमाटर भी बढ़िया से भुन चुका है, मसाला भी अच्छे से पक चुका है। आप देख पा रहे होंगे ये कढ़ाई में भी नहीं चिपक रहा है। तो अब इस स्टेज में हम इसमें आलू डाल देंगे। तो जो बॉयल किए हुए आलू हैं उन्हें हम हाथ चाकू से कट करके नहीं डालेंगे, ऐसे ही हाथ से ऐसे तोड़ के डालेंगे, जिससे कि कुछ टुकड़े जो हैं बड़े रहेंगे, कुछ छोटे हो जाएँगे और सब्जी की जो कंसिस्टेंसी रहेगी वो बहुत बढ़िया रहेगी। मटर डाल दिए साथ ही साथ हमने। अब हम आलू और मटर को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। तो जब भी कभी आपके पास उबले आलू हो तो उबले आलू और मटर से इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइएगा, बहुत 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 टेस्टी बनती है। तो मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हमने दो मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पानी डाल करके इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा पतला ही रखा है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, मिला देंगे अच्छे से, क्योंकि अभी हम सब्जी को कम से कम आठ से दस मिनट तक और कुक करेंगे। यहाँ पर एक चम्मच के जितना मैंने सब्जी मसाला डाला है, मिक्स करेंगे बढ़िया से। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर और एक छोटा चम्मच काला नमक डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और अब हम ढक करके इसे आठ से दस मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाएँगे ताकि जो भी हमने मसाले डाले हैं उनका फ्लेवर आलू मटर में बढ़िया से आए। आप देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी बढ़िया से पक के तैयार हो गई है। मैंने इसे लगभग दस मिनट तक कुक किया है। अब हम इसमें डालेंगे काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। सब्ज़ी बनाने का जो तरीका है वो तो बहुत ही सिंपल है, बट ये सब्ज़ी का जो टेस्ट आता है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। तो एक बार इस तरीके से सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा। लास्ट में हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी आप देख पा रहे होंगे इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। आप चाहें तो इस सब्ज़ी को रोटी के साथ खाएं, चावल के साथ खाएं। भाई मुझे तो ये वाली सब्ज़ी स्पेशली पूरियों के साथ बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप भी इस आलू मटर की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I am sure ये recipe घर में सबको इतनी पसंद आएगी कि जो भी खाएगा वो तारीफ़ ज़रूर करेगा। अगर आप रोज़ वाले आलू मटर खा के बोर हो गए हैं तो इस तरीके से सब्ज़ी की recipe को ट्राई कीजिएगा और हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी recipe कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.